Hello दोस्तो CSR.net का Admit Card आ चुका है आप CSR NTA के वेबसाइट से ये Admit Card आप डाउनलोड कर सकते हूँ ठीक है तो ये Admit Card कहां से डाउनलोड करना है यहाँ पे देखिए CSR NTA के वेबसाइट पे जाओगे आप जहां से आपने exam form भरा है उसी page पे आपको जाना है वहाँ पे आपको आपका application number all date of birth ये दो चीज़े एंटर करनी है अब ये आपका application number आपको कहां से मिलेगा आपका application number आपको CSR NTA से आये हुए email में मिलेगा ठीक है वैसे ये application number आपने पहले से note down करके ही रखा होगा क्योंकि city innovation भी आया था दो दिन पहले उस time पे भी आपने ये application number एंटर किया होगा मगर नहीं किया है तो कुभी कोई बात नहीं आपके email ID में जाएए जो भी email ID आपने provide किया है उस email में जाएए उसके inbox में आपने जिस दिन form भरा था उस दिन एक email आया होगा CSR NTA की तरफ से या NTA UGCnet की तरफ से NTA CSR UGCnet की तरफ से तो उस email में आपका application number mentioned होगा ठीक है वो application number और date of birth यहाँ पे enter करना है और login करना है वहाँ से आप ये admit card download कर पाओगे ठीक है तो ये admit card compulsorily इसका print out लेकर आपको exam hall में जाना है ये ले जाना नहीं भूलना है इसके बिना admission नहीं देंगे वो अंदर आपको जाने भी नहीं देंगे तो admit card आपको ले जाना compulsory है आपके एक ID proof के साथ ठीक है तो जितना जल्दी हो सके download करके रखिये और CSRnet की एक और तैयारी आपकी पूरी हो जाएगी जो है कि CSRnet के दिन आपको exam hall में क्या-क्या ले जाना है ठीक है तो thank you for watching this video all the best and happy learning